एवरीवन, मैं M S Ali from Saran Bihar and you are watching Miracle Unique classes. मैं फिर से ले आया हूँ आपके लिए एक छोटी सी वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं आपकी थोड़ी सी जो गलतफहमियाँ हैं ना, जो शायद कई दिनों से चल रही होंगी, उन गलतफहमियों को आज मैं दूर करने की पूरी कोशिश करता हूँ। क्योंकि मेरा एक ही पर्पस रहता है कि आपसे जो गलतियाँ जाने अनजाने में कई दिनों से कहीं ना कहीं होती आ रही है, उन गलतियों पर मैं पर्दा डाल दूँ और उन गलतियों को आप न कर सकें। कुछ ऐसी ही मैं कोशिश करता हूँ हमेशा अपने चैनल Miracle Unique classes पे। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। आज के लेसन में मैं आपको दो चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ कि Best of luck और ऑल द बेस्ट का बोलते हैं। वैसे लोगों को लगता है कि ये दोनों एक ही चीज़ हैं, एक ही स्थान पर बोले जा सकते हैं, लेकिन ये आप सबों की गलतफहमी है, ये एक स्थान पर कभी नहीं बोला जाता है। इन दोनों की एक छोटी सी कंडीशन है, एक छोटी सी शर्त है जो कि मैं इस वीडियो में आपको आज क्लियर करने वाला हूँ। सबसे पहले बता दूँ कि Best of luck या ऑल द बेस्ट का प्रयोग हम तब करते हैं जब किसी को ये शुभकामना व्यक्त करना होता है कि भाई तुम्हें सफलता मिले, तुम्हें कामयाबी हासिल हो, जिस कार्य के लिए तू जा रहा है या जो काम तुमने शुरू करी है उस काम में तुम्हें सक्सेस मिले, सफलता मिले, कामयाबी मिले, यानी उस काम में तुम अपनी नैया पार कर सको, तुम उस काम को पूरा कर सको। ऐसे अर्थ को व्यक्त करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? ऑल द बेस्ट या Best of luck का यूज़ करते हैं। लेकिन कुछ लोगों को लगता है कि ये दोनों कभी भी कहीं भी बोले जा सकते हैं, लेकिन ये गलत है। ये दोनों कभी भी कहीं भी नहीं बोले जाते हैं, बल्कि इन दोनों की एक सिचुएशन है, और वो भी एक सिचुएशन नहीं है, इन दोनों की अलग-अलग एक-एक सिचुएशन है। उन दोनों सिचुएशंस को मैं आज क्लियर करने की कोशिश करता हूँ कि आपको कब ऑल द बेस्ट कहना है और कब आपको Best of luck कहना है। वैसे तो इंग्लिश ग्रामर में बहुत सारे ऐसे राइटर्स हैं, है ना, जो अपने अलग-अलग स्टेटमेंट्स दिया करते हैं, जिनके अपने अलग-अलग थॉट्स होते हैं, जिनकी अंग्रेज़ी, जिनकी अंग्रेज़ी की नॉलेज भी अपनी थोड़ी अलग-अलग हुआ करती है, न जाने किस-किस देश की इंग्लिश को लोग फॉलो करते हैं। वैसे तो खासकर हम लोग ब्रिटिश को फॉलो करते हैं और उसके साथ-साथ हम अमेरिकन इंग्लिश को भी फॉलो करते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अलग-अलग प्रकार के राइटर्स की अगर आप बुक पढ़ते हो तो आपको अलग-अलग जानकारियाँ मिलती है। अगर ये राइटर कुछ ऐसा कहता है तो कोई दूसरा राइटर उसके मतलब ख़िलाफ़ हो जाता है, उसके अपोजिशन में आ जाता है और वो आपको कुछ और भी कहता है। तो इस तरीके से जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, हो सकता है कि कहीं ना कहीं आपको ऐसा कुछ लगे कि अरे यार हमने तो कुछ ऐसे पढ़ा था या हमने तो उन टीचर से पढ़े थे तो उन्होंने कुछ इस प्रकार से बताए थे। तो ये चीज़ें इंग्लिश ग्रामर में या इंग्लिश में अक्सर ऐसा होता है। लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो चीज़ मैं आपको दे रहा हूँ या जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने जा रहा हूँ वो परफेक्ट टू परफेक्ट होगा आपके लिए, आई गारंटी यू. तो शुरू करते हैं कि जब कभी भी कोई भी सफलता, कोई भी कामयाबी, किसी को ऐसा शुभकामना हम व्यक्त करना होता है तो हम Best of luck या ऑल द बेस्ट का प्रयोग करते हैं। इन दोनों में एक छोटा सा फ़र्क ये है कि जब कोई जोखिम भरा काम व्यक्ति करने जा रहा हो, जिसमें थोड़ा सा खतरा हो, है ना, जिसमें थोड़ा डेंजर हो, जिसमें कुछ ना कुछ होने की संभावना हो, कुछ हानि कुछ घाटे, है ना, तो वैसी सिचुएशन में हम Best of luck कहते हैं। और वहाँ पर Best of luck का मतलब होता है कि किस्मत तुम्हारा साथ दे, भाग्य तुम्हारे साथ हो।
यानी कोई भी रिस्की भरा काम, जोखिम भरा काम जब करने जाते हैं तो लोग शुभकामना व्यक्त करते हैं ना कि भाई ठीक से करना, अच्छे से करना, अच्छे से करके आ जाना। तो वैसे सिचुएशन में अंग्रेज़ी में हम जो एक शब्द बोलते हैं वो शब्द होता है Best of luck, जिसकी हिंदी होती है कि भाग्य तुम्हारे साथ हो, तकदीर या किस्मत तुम्हारे साथ हो, तुम अच्छे से वो काम निपटा करके पूरा करके तुम आ जाओ। तो आप सोच लेना कि कौन सा काम जोखिम भरा है, कौन सा रिस्की है, किसमें थोड़ा बहुत खतरा है, है ना। वैसे सिचुएशंस में हम Best of luck कहेंगे, ऑल the best नहीं कहेंगे। अब इसके ठीक ऑपोजिट देखा जाए ऑल the best, तो ऑल the best का प्रयोग आप पॉजिटिव सेंस को दिखाने के लिए कर सकते हो। ये तो मैंने नेगेटिव के लिए बोला था जिसमें खतरा हो, लेकिन आप ऑल the best का प्रयोग वैसे सिचुएशन में, वैसे सिचुएशन में आप करने वाले हो जहाँ पर कोई खतरा नहीं हो, कोई डेंजर नहीं हो, और आप वहाँ पर इसका प्रयोग कर सकते हो। जैसे कि कोई मान के चलो कि कोई स्टेज परफॉर्मेंस के लिए जा रहा हो, है ना, आपने उसे, आप उसे छोड़ने के लिए स्टेशन जाते हो, बस स्टॉप जाते हो या कहीं भी जाते हो, जब वो निकल रहा होता है तो आप कहते ना बाय, है ना, ऑल the best. तो बाय सी यू ना कहने की जगह पर लोग कह दिया करते हैं ऑल the best. आपने कई बार सुना होगा फिल्मों में, मूवीज़ में अक्सर सुनने को आपको मिलता होगा ऑल the best. तो कोई भी ऐसा कार्य जो जिसमें जिक्स, जिसमें रिस्क ना हो, जिसमें जोखिम भरा काम ना हो, जिसमें कोई डर ना हो, इस तरीके से जो भी काम है उनके आशीर्वाद, यानी कहने का मतलब है उनको विश करने के लिए, उनको शुभकामना व्यक्त करने के लिए आप ऑल the best कहोगे। और जिसमें रिस्क हो, जोखिम भरा हो, उसमें आपको क्या कहना होगा, Best of luck कहना होगा। तो ऐसी आपको बहुत सारी सिचुएशन मिल जाएंगी जब आपको कहने की ज़रूरत पड़ने वाली है ऑल the best या Best of luck. वैसे ज़्यादातर ऑल the best ही चलता है, Best of luck बहुत कम चलता है और बहुत कम लोग इसको फॉलो करते हैं। कुछ लोग तो कहीं भी कुछ भी लगा देते हैं यार, है ना, कहना चाहिए ऑल the best कह देते हैं Best of luck, नहीं तो ज़्यादातर तो Best of luck नहीं चलता बल्कि ऑल the best ही चलता है। पर इन दोनों में आपको थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है कि कब आपको Best of luck कहना है और कब ऑल the best कहना है। इन दोनों की जो सिचुएशन है, इन दोनों की जो हिंदी है वो यही है कि कोई भी कार्य आप करने जा रहे हो उस कार्य में आपको, आपको कामयाबी मिले, सफलता मिले, आप उस कार्य को अच्छे से करके आओ। ऐसी हम दुआ देते हैं, ऐसी आशीर्वाद देने के लिए हम Best of luck या ऑल the best का यूज़ करते हैं। और भी इसकी कई सिचुएशंस अगर गहराई में जाया जाए तो हो सकती है थोड़ी बहुत अलग-अलग, लेकिन सिंपल जो सिचुएशंस थी, सिंपल जो इसके कारण थे, रीजंस थे कहने के, वो यही थे ऑल the best और Best of luck के। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगेंगी और आज के बाद से जो गलतियाँ आप पहले से करते आ रहे होंगे वो गलतियाँ आपसे शायद अब नहीं होंगी। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका दिन शुभ हो। Bye bye, see you, take care.